हेई स्टुडेंट, वेलकम अगेन, स्याम एकेड में दरफ्थी जे वीडियो लेक्चर चालू छे, एनो आ चोथो लेक्चर छे, आजे आपड़े जे चेप्टर चालू छे, एने कंटीन्यू करसू अपड़े 11 सैंस नू पेलू चेप्टर, रासाइन विग्णान नी केडलिक पायनी संकल्पना हो चालू करियो दू, एने अंदर 1.1 ती करेने 1.7 सुधी ना टोपिक जोही गया छे, आजे आपड़े 1.8 अन 1.9 टोपिक करवाना छे, आजे आपने सोथी पेला, मोल संकल्पना आने मोलर दढ नी थोड़ीक वात कर सू, ने त्यार बाद, बंधर नी या टका वारी माटे नी थोड़ीक वात कर सू अवे धारो के तामें साक मार्केट मा जाओ छो सफर जन लेवा माटे त्यां जेने तमारे लेवा चे चोविस एपल, चोविस लेपल लेवा होई तो मोटे पागे इतमने 2 बोक्स नी अंदर आऊ से, किमके सफर जन छे मोटे पागे ड़जन नही सावे मढता होई तो एक ब बीजा बोक्स नेंदर बीजो डेशन, एम बार-बार मडी अने टोटल 24 सफर जन तमारे पासे आवी जासे, अई याँ जे डजन छे, इन नंग मापवानों मोटो एकम छे एम कई सकाए, नंग यांगर बार जेटला छे, हवे वैग्णान इकोन ने पर्माणू अने अपनाने दाखल करवामा आवी, एक मोल एटले पदार्थ नो एटलो जत्तो के जे 12 ग्राम 12 कार्बन समस्थानिक मा रहेला पर्माणू अथवा स्पीसिस धरावे छे, अहिया स्पीसिस सब्दानो अर्थ एम थाए, के ते पर्माणू होई सके छे, अनू होई सके छे, आयन फोई, इलेक्ट्रॉन होई, के पछी प्रोट्न होई, काई पन होई, आपने दरेक ना मोल गणी सकीए, एक वात यह नोंधवा जेवी छे, कि तमने कईदू होद्ध होई कि एक मोल पदार्थ चे, पछी काई पन होई, पर्माणू अनू होई के बीजी कोई पन वस्त्तू ह एमा संख्या छे इफिक्स तई जाएचे एमा चोककर संख्या आवे लिया से पण केमिस्ट्री में आपड़े मोल तरीके दर्सावसु इ थोड़ी घणी घटक हो से जेमके पर्माणू अनू छे आपड़ी पासे आयन थे इया इलेक्ट्रोन होई के पची प्रोटोन तेथी जिज्यारे मोल संकल प्लानों उप्योग करो छो त्यारे तमारे साथे साथे कोना मोल छे इपन दर्सावू जरूरी छे मतलब त्यां स्पेसिफाइ करू पड़ से के कोनी वाद करो छो हवे जो अपड़े एम कई है के 1mol hydrogen तो इक खोटी वस्तू छे अथा तो यहमा कें अर्थ नाथी नी करतो केम भई अर्थ नाथी नी करतो एडले सू आपने लास्ट लेक्चर माँ जोईतु के पर्माण विया ने आण विया दढ़ कार्बन ट्वेल ना सापेक से लेवा माव्या था तेथीज वहिग्णा नेको एव नकी कर्यों के मोल नी संख्या पन आपने कार्बन ट्वेल नी सापेक समाज नकी कर्शू कार्बन बेज नो आधर लेशू अन एना प्रमाणे मोल गण्शू आपणे जोईतु लास्ट लेक्चर मांके एक दढ़ मापकी अंत्र होए जे कोईपण पदार्थनू दढ़ मापी ने आपन ने आपी सके छे तेमा कार्बन ट्वेल नू वजन एक पॉइंट नववाणू गुणिया दसनी माइनस त्रेवीस खात जेटलू आवियोतू वैग्णिया निको पचे थोड़ी गणत्री करेशा अने मोल नी संख्या गोतेशा आ गणत्री मा कार्बन नू जे दढ़ हतू जे बार ग्राम मोल जेटलू एना भाग्या जे एक कार्बन पर्माणू नू दढ़ावियो एना थी भागागा करेशा करेशा पणने संख्या अमाडी 6.022 गुणिया दसनी 23 खात पर्माणू प्रती मोल आटला पर्माणू ओ एक मोल कार्बन मा अथ्वातो बार ग्राम कार्बन मा हाजर होई छे तेथी आ संख्या ने एक मोल केवाई छे इसाथे जाने एवोगेडरो आंक पण केवाई छे एवोगेडरो आंक कहवा पाच्णनू कारण एम छे क्या पध्धती गोतीती ये वैगनारिकनू नाम हतु एमेडो एवोगेडरो तो एमना सन्मान मा आपड़े आने एवोगेडरो आंक केशो एक मोलने दर्सावा माटे नी संग्ना छेई एन एछे एन छे एन छेई कैपिटल ने ए नी चे आऊशे एवोगेडरो आंक नी जो व्याख्या पविवद एम कहई सकाए के एवोगाडरो आंक एटले एक संख्या छे जे पर्मानविया कणना एक मोल मा रहेला कुल कणो नी स प्रेविस घात आ दरेक माटे अचड संख्या होई छा ते थी जो तमारी पासे कोई ना पन मोल होए थो तमे त्या रहेला पर्मानू क्याणूनी संख्या गणी सको छो हवेक बिजी व्याख्या तरीके मोलर दडनी व्याख्या जोई ए तो इने एविरीते आपी सकासे के पदार्थना एक मोलनू ग्राम मा दर्सावेल दड तेनू मोलर दड कहवाई छा ग्राम मा मोलर दड़ संख्यानी द्रस्टिये परमान विया आन विया के सुत्र दड़ जे युनिफाइड मास तरीके दर्सावा मावेशे एना जेटलू होईचा आ सारी रिते समझवा माटे एक उदाहरन लईए कोई अणू लई लई लईए उदाहरन तरीके पाणी लईली दू अपणने खबर छे के पाणी छेई त्रण तत्वनों बनचे बे हाइड्रोजन हासे औने एक छेई ओक्सिजन हासे तो आपणने त्रणे नी माहीती होवी जोई है कि हाइड्रोजन नू दढ़ सुँछे औने ओक्सिजन नू दढ़ केटलू छे आवरत कोश्ट्रोक उपरती तामें जुओ तो हाइड्रोजन छे औने ओक्सिजन छे इबन्ने ना दढ़ तमने मड़ी जासे हाइड्रोजन नूँ दड़ छे तमारी पासे 1.00794 जेटलू अने ओक्सिजन नू आवसे 15.9994 जेटलू हवे जो आणविये दड़ गणू होए तो आपड़े या बदानों सर्वाडों करो पड़ से बे हाइड्रोजन नूँ जे दड़ छे इबनेनों सर्वाडों कर सू एक ओक्सिजन नू दड़ लेसू तो आम करवा थी आपणने कूल जे मोलार दड़ मड़ से आपड़े लास्ट लेक्चर माँ आणविये दड़ नी व्याख्या जोई थी कि जो तमाने आणविये दड़ गणू होए तो इमाँ जेटला परमाणू आवे छे ये बदाना दड़ लेओ अने बदानों सर्वाडों करी नाखो तो तमने आणविये दड़ मड़ी जासे साव सिंपल वात दी और आजे जे आपड़े भणे आचे हा तूं मोलर दड़ त्य आपड़ा परमान्विये आन्विये के सुत्र दड़ जेटलू होए फ़रा के ठलोचे खाली कि यू एकंव माँ आशे Sekवाननों तात परिये सूं कि मोलर दड़ क्यो कि आन्वे दड़ ग् पर्मानु के आणू रहेला छे आना सिवय वेग्नानिकोंने टकावारी जानवामा पन रसा तो पाणीनी वाद करो देमा ओक्सिजन ने हाईड्रोजन नी टकावारी केटली छे एमने जोवुदू अन्यमने एक पन झाणू ओतू के शू पाणी सुद्ध छे खरू एमा बिजा कोई तत्व तो नथी आविग्याने कोई तत्व नू टकावारी प्रमाने एटले 100 ग्राम पदार्थनी सापेक्स मा जेते तत्व नू प्रमान आपड़े सामने ते जे टकावारी गणता होई है एमा सो नी सापेक्से जोवानू होएम अईया खाली तत्व नू वजाना आउसे बिजो कोई ज फरक न थी जो तत्व नी टकावारी गोत्वानों सुत्र जोई है तो एनी अंतर करवानू छेशू सेयोजन माची तत्व नू दढ़ोई उपपर कूल दढ़न नीचे गुणियासो आविरते पाणी नू तमने आ सुत्रानी मदेत्थी जो पाणी नू गोतियो तो अपनने हाइड्रोजन ना टका आने ओक्सिजन ना टका अग्यार पॉइंट अड़ार आने अठियासी पॉइंट ओगने आएसी जेटला मढशे गणत्री साव सिम्पल छेटल आपने डिटिल माँ जाता न थी जवाब माँ आपड़े जोई सागी एम बन्ने आवि जासे आरामती साधी गणत्री छे करिटा जो थाई जासा तो आ पद्धतिनी मदत्थी तमे कोई पन रासायन होई एने अंदर रहिला दरेके दरेक तत्वनी टकावारी गोती सको छो उने टकावारी खबर पड़े तो तमे नकी करे सको के पदार्थ छेई कोनो कोनो बनेलो छा पन हवे आनू रासायनिक सुत्र बन्यूं के विरिद है अपड़े जे H2O लखिये छे एमा हाइड्रोजन बेज वख़त छे और ओक्सिजन एकज वख़त छे इकेम नकी थाए बई तो एना माटे आपणे जोवुआ नू छे रासायनिक सुत्र एने 2 रीते समज्ज्छू पेलू छे प्रमांसुचक सुत्र और बिजू छे अनू सुत्र अब बन्य आपड़े आपणे समझ वाना प्रमाण सुचक सुत्र नी व्याख्या आपिए तो एम कैसा काई के जुदा जुदा परमाण ओनी पूर्ण संख्यानों सरड गुणोत्तर दर्सा आवे छे मरलाब दरेक तत्वनों तमने गुणोत्तर मड़ से एनने आपड़े प्रमाण सुचक सुत्र कह सु जो पाणीना प्रमान सुचक सुत्र निवाद करिये तो एने दिवामा आवे छे H2O वड़े किवानो मतलबसू हाईडरोजन बेनी सापेकस से ओक्सिजन नी संख्या एक असे दर बे हाइड्रोजन सामे ओक्सिजन छे एक जेटला आने केवासे इनुँ प्रमाण सुचक सुत्र हवे जो ग्लुकोज नुँ उदाहरन जोईए अने इनुँ प्रमाण सुचक सुत्र आप ये दो थासे CH2O केवानों मतलब सुचा के एक कार्बननी सापेक्स मां बे हाइड्रोजन छे औने ओक्सिजन छे एक जेटला छे अईया अगड आपनने पूरी-पूरा परमाण विये सुत्र नी के आन्विये सुत्र नी खबर पड़ती नथी फक्त एक विजानी सापेक्स से रेशियो खबर पड़े छे के कार्बन हाइड्रोजन न ओक्सिजन नू प्रमाण माप केटलू छे हवे जो ये के अणु सुत्र नो मतलब सु थाए क्या थो तो एना थी आपनने सु माहीती मड़े आणविये सुत्र नी व्याख्या अफिये तो एम कई सकाए के संयोजन ना अणुमा रहेला जुदा जुदा प्रकार ना परमाणों नी चोक्कस संख्या दर्सा आवे छा मतलब आमा आपनने कूल संख्या मड़ से H2O मा हाइड्रोजन केटला बे ओक्सिजन छे एक आणी पेला मा आपनने खाली रेसियो मड़तो तो आई या हाइड्रोजन औने ओक्सिजन नू आपनने चोक्कस प्रमाण के कूल परमाणों ओखबर पड़ से जोके पाणी माटे एनू प्रमाण सुचक औने अनुसुत्र बनने सरखा छे पन जो ग्लुकोज ना आणविये सुत्र नी वाद करिये तो त्यां गड़ कार्बन 6 जेटला छे हाइड्रोजन बार छे औने ओक्सिजन नी संख्या पासी 6 जेटली छे तो तेनू अनुसुत्र बन से C6H12O6 हकिकतमा जोँ जहिये तो अनुसुत्र अछे ए आपडए प्रमाण सुचक सुत्र ने कोग संख्या वड़े गुणी ने बनावी शक्ये छे જેવુ તમે ગુલુકોજ માં જોઈ સકો છો એક 6 વડે ગુણી નાખો તો તમને પ્રમાણ સુચેક સુત્ર માંથી અનો સ સંખ્યા એક અને હાઈડોજન ની સંખ્યા છે બે તો બાર પ્લસ બે ગુણે હાઈડોજનુનું દળે એટલે એક આ સરવાડો કર્સો તો બાર ને બે ચૌ્દ ગ્રામ મોલ જેટ્લું વજનાવસે અને માનો કે તમને કઈ દીદું છે આપણે જોયું કે નું મૂલે કે વર્તે ગોતો તો અત્યાર સુધી આપણે જોઈ ગેયાય કે તમારે આણ્વીએ પ્રમાણ સોચક સૂત્ર કેવીતે જોવાનું છા પણા બધાનો ઉપયોગ થસે ક્યારે અને કેવી રીતે ઈ હવે હવે આ પદાર્થ માટે અનું સૂત્ર અને પ્રમાણ સૂચક સૂત્ર ગોતુવી કેવીતે ઈ જોઈ લઈએ જરાગ સોથી પેલા સ્ટેપમાં આપણને જે ટકાવારી આપી છે એને આપડે ગ્રામ તરીકે લખી લએસુ મોલ કે વિર્તે ગોતાશે એનું વજણ ભાગ્યા તેનું આણવીયા દળા કોઈ પણ પધાથનું જે વજણ હોય એના ભા જો મોલ નો સુત્ર જે વજણ ભાગ્યા આણવીયા દળ છે એમાં બધાના મૂલ્યા મુખીએ તો આપણને ત્રણ જવાબ દરેક તત્વ માટે આપણી પાસે હવે જવાબ આવી ગ્યા આપણને મોલ ના જવાબ મળ્યા તમે જોઈ સકો છો એમ 1 જેમ 1 જેમ 1.5 નો મળી ક્યો આયા તમે જોસો તો ઓક્સિજન ની સામે જે મોલર રેસ્યો છ એને સંખ્યા જવાસ્વર મળી છે એને આપણે લખી નાક્સું તો આપણું જે રાસાણીક સૂત્ર હછે એમાં સોડ દારેકે ના સો ગુણક કે વાસે પણે જોઈએ કે એના ઉપર થી આણ્વીય સુત્ર કેમ ગોતી સખાસે આપણી પાસે આણ્વીય સુત્ર ગોટુવા માટે આણ્વીય દળ હોં જરૂરી છા આપણ્ય પ્રસ્ણમાં જાપેલ હતું કેઆનું આણ્વીય દળ છેઈ એક્સો થાવીય જેટ્લું છા હવ્યા મુલ્યાને ધ્યાન્વા રાગ્જો 158.1 આપણી પાસે મુલ્ય આવીય દળને આપણે પાસે જે આવીવી પ્રમાણ સૂચક સુત્ર ભાર એના વડે ભાગી નાક્સો તો આપણને જવાબ સોરૂપે એક મળસે કારણ કે બંને સંખ્યા સરખી છે તો બણને ઓડી જસે ને જવાબ એને સો રૂપે વણાઉશે મતલબ જે પ્રમાણ સૂચક સૂત્ર હતું એના ગુણ્યા એક કર્સો ઇલે તમને આણ્વે સૂત્ર હૂત્ર હૂત્ર પ્રમાણ સૂચક સૂત્રા આપણને ખ્યાલ કામાણ હૂત્યાત આજ મགરેય આજ મགત્ય સૂત્યાંણ સૂ પાકીલે ચ્યાંત એમགતે છૂરણ્ય સૂંત્ય સૂત્ झाल झाल